चाइना जो कि वर्ल्ड की सबसे बड़ी सुपरपावर में से एक है और जिसकी एकोनोमी भी टॉप लीडिंग एकोनोमी में से एक मानी जाती है ये सब चाइना के सिख्रेट प्लैंस के वज़े से उनकी एकोनोमी को बूस्ट मिला है आज हम इस वीडियो में उसी चाइना के top secret plans के बारे में बात करने वाले और साथी साथ US और चाइना के trade war के बारे में भी बात करने वाले और at the last अभी का trending topic नी इंडिया को Chinese product को कैसे boycott करना चाहिए इसके बारे में भी बात करेंगे So let's begin the video नंबर वन चाइना स्ट्रीडिंग प्लैंज त्रू वन बेल्ट वन रोड इनिशेटिव अभी इनिशेटिव लॉंच केता चाइनीज प्रेसिडेंट जिंग पिंग ने जो कि फोकस करता है कि चाइना की connectivity बाकी सब कंट्री के साथ इंप्रूव करना और इसके साथ ओवी ओवार से 78 कंट्रीज जूड चुक है जो कि मेंली एशिया आफ्रीका और यूरोप कंटिनेंस में मौजूद है ओवी ओवार अलसो नून एस बी आरा है बेल्ट एंड रोड इनिशेटिव ये इनिशेटिव अपने कंट्री के नेट्वर्क को दूसरे कंट्री के साथ कनेक्ट करने का ट्राइक करते हैं त्रू रोडवेज रेलवेज और मेरी टाइम पोर्ट और यह प्रोजेक्ट में दो मेंन पार्ट कवर होते हैं पहला है सिल्क रोड एकोनोमिक बेल्ट जो कि प्रेमरी लेंड बेस्ट प्रोजेक्ट है जो कि चाइना को सेंट्रल इस्टन यूरोप और वेस्टन यूरोप से कनेक्ट करता है दूसरा है 21st सेंचुरी मेरिटाइम सिल्क रोड जो कि सी बेस्ट प्रोजेक्टर जो कि साउधन चाइना को आफ्रिका साउध इस्ट इस्या और से कनेक्ट करता है अभी इतना बड़ा इनिशेटिव लेने के बाद चाइना का एक्सपोर्ट प्रोडक्शन भी बहुत बढ़ जाता है मतलब इंडिरेक्ली उनी को फाइदा होता है और चाइना ने रिसेंट्ली वन ट्रिलियन डॉलर्स फंडिंग के लिए निकाल है जो की बाकी अंडर डेवलेप्ट और डेवलोपिंग नेशन को लून्स देने के ल सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बड़ा इंवेस्टमेंट किया है अभी रिसेंट्ली नेपाल ने भी वी वर जोइन की है जो कि उनकी क्रॉस बॉर्डर कनेक्टिविटी को एन्हेंस करता है जिसके वज़े से आज हमको इंडिया और नेपाल की बॉर्डर इसूस देख करता है त्रू अरेबियन सी रूट जिसके वज़े से ही चाहिना को अरेबियन सी रूट यूज करने की परमिशन मिल गई है अब बात करते हैं नंबर टू टॉपिक जो की है चाइना ग्रूइंग ठ्रेट वाया डैप ट्रैप चाहिना लाखो करोडों डॉलर्स खर्च कर द लोन रिपे ना करने पर चाहिना उनके कोई भी रिसोर्स या फिर उन कंट्री की कोई भी लोकेशन यूज कर लेता है कुछ लिमिटेड पीरियड के लिए यही डैप्ट ट्रैप में श्री लंका भी पढ़ गई थी क्यूंकि श्री लंका ने बहुत ज्यादा लोन लिया था में चाइना ने अपना खुद का मिलिटरी बेज बना लिया है मतलब क्या बोलो भी अभी तक तो इंडिया डायरेक्ली चाइना के साथ लोन की जंजट में नहीं पढ़ा है मैंने इधर डायरेक्ली इसलिए प्रणॉस किया क्यूंकि इंडिया ने इसे करकी पाकिसतान के पड काशमीर पाकिस्तान का ही हिस्सा है क्यूंकि इस जगह पे ही बहुत सारे प्रोजेक्ट और पेपर्स के ह strategy साइन हुई थी जो कि चाइना ने WTO यानी World Trade Organization जॉइन किया यूएस और चाइना ने एक दूसरे की कंट्रीस के इंपोर्ट्स पे बहुत ज्यादा टैरिफ टैक्सिज लगा दिया और 2019 के कतम होने पर यूएस ने 360 बिलियन डॉलर्स का टैरिफ लगा दिया चाइनीज प्रोड़क्स पे और इसका ज जो प्रोड़क्स और इसका बना रही है जो 10-20% प्रोड़क्स अमेरिका के जो चाइना में बैचे जाते हैं उन प्रोड़क्स के चाइना मार्केट एक्सेस नहीं देता जिसके वज़े से यूएस चाइना ट्रेड वार चिड गया अभी ये तो था कुछ चाना के के बाद वो भी वार के थुरू नेपाल और पाकिस्तान भी उसके साथ यूनाइट हो गया और ट्रेप के वज़े से इस्री लंका का सबसे बड़ा पोर्ट और जो सबसे नजदी के इंडिया के वो भी उन्होंने कैप्चर कर लिया और इसके बाद चाइना ने सबसे बड़ पासा फेका जिसने पूरी दुनिया को हिला के रख दिया येस यू गेस्ट इट राइट इस कोरोना वाइरस हमारे नंबर फो टॉपिक भी वही है कोरोना वाइरस दे चाइना सिक्रेट प्लैन चाइनिज डिफेंस मिनिस्टर जेनरल शी क्या नाम है इसका हम जनरल ही बुल सबसे पहले थी लिविंग इशू एंड डेटरेटिंग एंवार्मेंट चुकि चाना की ओवर पॉप्लेशन होने के वजह से उदर के लोगों को उदर घर नहीं मिलता और बराबर रह नहीं सकते और एंवार्मेंट भी उदर बहुत खराब होता है तो रफ हो जाती है लाइ एक एक में चाने बनने के लिए अर जिसके वाजेसे वह बहुत बड़ी मुस्किली में पड़ जाता है क्यूंकि यूएस उनके रास्ते में खड़ा है और चायना दूसरे कंट्री जैसे इंडिया पाकिस्तन शिलंका जापान में बहुत करने सकते क्यूँकि वह कंट्रेस प countries जैसे US, Canada, Australia जहां पर population density बहुत कम है फुदर ही हमारे डेरा जमाएं तो इस general की सबसे main statement यह है We are not foolish as to want to perish together with America by using nuclear weapons, only by using non-destructive weapons that can kill many people will able to reserve America for ourselves We are not so much in the world, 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 we are not so much in the world We will not have a lot of people who will kill the war, but in the opposite country, only by the world, we are not so much in the world And this speech means non-destructive weapons that can be understood, so this was China's secret plans that have boosted its economy We are not so much in the world, we are not so much in the world, we are not so much in the world But now the biggest topic is that we are not so much in India, how to boycott in China And the biggest question is that we can boycott it or not So let us start with number 5 topic that is boycotting Chinese products This is first of all, we will know how to boycott it, first of all, we will answer some questions Number 1 point, boycott is possible to be possible When India and China's economic gap is less than possible, India is going to compete in the economic ways This is possible to be possible The second question is that China's products are cheap, because over population is also because labor is also concentrated in the industry In the world, it is because labor is also a huge factor, which is very low to the labor, because it is very low to the labor It is also a small factor, which is a small factor, but there is a very low factor in the world, because China's value added tax system follows the tax system उसी प्राइस पे चार्ज होता है जहाँ पे प्राइस बढ़ा ही जाती हो यानि रो माटीरल से फिनिस्ट प्रोड़क्ट बनने दर बहुत सारे स्टेप्स आते हैं तो उन स्टेप्स में जो की फाइनल प्राइस है उनको हटा कर जो नई एड़ेट वेल्यू है उन पे ही सिर् एक्सपोर्ट करने के बाद बहुत सारा फाइदा चाइनिज गवर्मेंट को हो जाता है नंबर थ्री पॉइंट है कि इंडिया में इतना पॉपिलर क्यों है क्योंकि चाइनिज गूड्स बहुत जल्दी अवेलेबल हो जाते हैं और उनकी प्राइस भी 10-70 परसेंट लो हती इस आर्रेस के मिल में इंडियन प्रोडक्ट्स आ इंडिस पॉँर्टे गवज्ञात हैं और इनlla को इन ये मृत चाइनिज प्रॉडप्स रउड्स चाहिस प्रॉडक्ट्स होंकि ओंपरिवीज दाफ है का इंडिया और चाइंट गार मंजबूर कि आए चाहान के बाद प् चाइना को 16.7 billion dollars का सिर्फ एक्सपोर्ट किया है मैंने सिर्फ इसलिए बोला क्योंकि चाइना इंडिया इंपोर्ट का स्ट 70.3 billion dollars मतलब इतना ज्यादा गैप है और दूसरा डेटा यह सजेस्ट करता है कि चाइना अपने ओवरॉर एक्सपोर्ट में से 2-4% ही इंडिया को एक दूसरे कंट्री को अपने प्रोड़क्ट एक्सपोर्ट करेगी और उल्टा तो यह इंडिया के लिए नुक्सान हो जाएगा कि चाइनीज प्रोड़क्ट को कोई भी प्रोड़क्ट रिप्लेस नहीं कर पाएगा वही सेम प्राइज में और वही कॉंटिटी में दूसरा फ अप्रोड़क्ट और इलेक्ट्रोनेक्स ले लो अभी जिसके वाज़े से इंडियन कंपनी जैसे के बीग बास्केट बाइजूस फ्लिपकार्ट हाइक ओला ओयो पेटीम पॉलिसी बजा स्नेप डिल स्विगी जोमेटो एक्सेट इन सब में भी चाइनीज गवर्मेंट ने चैना को कुछ फरक न hourly कोई पढ़ेगा। चैना के अलावे कंट्री चेतना चाइन कोश्ट नहीं कर पएगी की लिए इंडिया में और इंडिया के पॉवर्टी के वाज़े से भी इंडिया के लुग अपने खुद के इंडुस्री में इन्वेस्ट नहीं कर सकते जिसके वज़े से बहुत भरी नुकसान होगा और एकनोंविट नुक्सान हो जाएगी इन्वेस्टर्स को इसने अट्रेक्ट रले और चाइना ने इनमें भी इनवेस्ट कर लिया अभी चाना का सिर्सफ डॉमिनेंस इन सबी ट्रेडिंग और इसमें इस नहीं है क्योंकि इनका इंडियें दिजिटल मार्केट में भी बहुत बड़ा डॉमिनेंस है क्योंकि टॉप डाउनलोड जो कि प्ले स्टोर पे या फिर आयोएस एप स्टोर पे होते हुँ उनके 50% चाइनीज एप सही है कुछ भी कर लो इंडिया पूरी तरीके से एक जाल में फस्ट चुका है यह कर सकते कि हम अबागी कंपनीज भी इंडिया में प्रोडक्शन करने का ट्राइक कर रही है अभी रिसेंटली थोड़े बहुत फोन में भी टैग्स लग रहे है कि मेड इंडिया और अच्छा प्रोग्रेस ही इंडिया का तो बस यहार इतना ही रखते ही इस वाली वीडियो के लिए और पसंद आये तो लाइक कर देना और चैनल पर नवी हो तो सब्सक्राइब भी कर देना तो मिलते हम आपको अगली वीडियो में ऐसी इंट्रेस्टिंग टॉपिक के साथ तब तक के लिए बाई